नमस्कार दोस्तों, RS designer stitching में आप सभी का स्वागत है। तो आज के वीडियो में ब्लाउज का बैक नेक डिजाइन बनाना बताएंगे। थर्टी फोर साइज का ये बोट नेक गले का ब्लाउज का बैक नेक डिजाइन है। लंबाई रखी हमने चौदह इंच, लंबाई आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। और डबल फोल्ड करके लिया है साढ़े दस इंच, शोल्डर सात इंच, आर्म होल भी लिया है सात इंच। तो जितनी लंबाई रखना है एक इंच ज़्यादा ले लीजिएगा। और देखिए यहाँ पर लिया है हमने चार इंच दो पॉइंट, गले की चौड़ाई ली है चार इंच दो पॉइंट, गहराई इसकी साढ़े दस इंच, ऊपर से लिया है ढाई इंच। तो इस तरह से देखिए मार्क किया। ऊपर वाले जो ऊपर वाला जो बोट गला है उसे हमने ढाई इंच पर कट करेंगे। आप चाहें तो तीन इंच भी ले सकते हैं, फिर इससे ज़्यादा नहीं लेना है। अब देखिए यहाँ पर नीचे वाले गले का निशान इस तरह से हमने बना दिया है। अब यहाँ पर लेंगे डेढ़ इंच से थोड़ा ज़्यादा लेंगे, दो इंच से कम, ये तीन, ये डिजाइंस के निशान इस पर करेंगे इस तरह से देखिए। तो इस तरह से इस तरह से देखिए डिजाइन का निशान जो है कर दिया है। फिर यहाँ पर बढ़ाया हमने डेढ़ इंच और डेढ़ इंच पर एक यहाँ से और इस तरह से कर देना है। तो ये डिजाइन के लिए एक्स्ट्रा यहाँ पर बढ़ाकर ले लिया है डेढ़ इंच। अब इसे निकालना है हमें बुकरम के ऊपर। तो इस तरह बुकरम को फैला कर रखेंगे और देखिए पहले जहाँ से हमने फैलाया इसको बराबर से निशान कर दिया है और फिर वहीं से इसके ऊपर निकाल लेना है। देखिए अच्छे से ये जो निशान बनाया है कपड़े पर समझ में आ रहा है, वहीं से इस पर निकाल लेंगे। तो इस तरह देखिए निकाल लिया है। अब इसे दूसरी तरफ से भी बना लेना है। सिलाई लगाने के बाद इसे कट करेंगे, इसलिए निशान दोनों तरफ से यानी पूरा निशान गले का कर लेना है, ये डिजाइन वाला भी और ये जो जो नीचे हमने एक्स्ट्रा लिया था वहीं से किया है, यहीं से सिलाई लगेगी तो सिर्फ नीचे वाला निशान ये ले लिया है। तो इस तरह गले की cutting हो गई है। अब हमें अस्तर और कपड़े को जोड़कर पहले तैयार कर लेना है। तो इस तरह देखिए अस्तर और कपड़े को जोड़कर तैयार करेंगे, फिर इसका गला बनाएंगे। पहले इसे तैयार कर लेंगे, फिर जो गला है उसे बनाएंगे। नीचे वाली तरफ से इसे हम कंप्लीट कर लेंगे। तो इस तरह सिलाई देखिए लगानी है। अब साइड से सिलाइयाँ लगा देंगे।
तो ये हमने देखिए सिलाई लगा दी है, बराबर से मोड़ते हुए एक सीधा निशान इसके ऊपर कर लेना है। यहाँ पर एक कट लगाएंगे, फिर ठीक देखिए इस तरह छोटे छोटे से दूरी, थोड़ी दूर दूरी पर ये निशान सीधा कर दिया है। अब ये जो गला हमने लिया है इसे कपड़े के ऊपर रखते हुए सिलाई लगा लेनी है। एक सिलाई हमने सीधी इस पर डाल दी है। उसके बाद साइड से देखिए इस तरह बाहर वाली साइड से कपड़े को फोल्ड करते हुए सिलाई डाल दी है। अब दोनों निशानों को मिलाकर रखेंगे और पहले एक सीधी सिलाई इस पर लगा लेंगे। सीधी सिलाई लगाएंगे, उसके बाद पूरे गले पर लगाना है। सीधी सिलाई लगा देंगे तो ये बिल्कुल भी सिलाई लगाते समय इधर उधर नहीं होगा। तो पहले यही सिलाई सीधी वाली डाल लेनी है, फिर पूरे गले पर ये जो डिजाइनें जैसे की है वैसे ही सिलाई लगानी है। तो पूरे पर इसी तरह सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद इसे फिर कट करना है। तो इस तरह से देखिए सिलाई इस पर लगानी है और इसे इस तरह सिलाई लगाकर आप कट कर सकते हैं, ज़्यादा अच्छा रहेगा। अगर इसे पहले भी आप कट कर सकते हैं, लेकिन इस कैनवास पेपर ये पतला होता है, इस पर सिलाई लगाई जा सकती है। अगर आप मोटा वाले बुकरम का यूज करते हैं तो फिर बुकरम के ऊपर सिलाई नहीं लगानी है, तो गले की कटिंग आपको पहले ही करनी होगी। तो यहाँ पर हमने ये डिज़ाइंस के लिए ज़्यादातर यही वाला पेस्टिंग पेपर, ये पतला होता है, यही यूज होता है। देखिए इस तरह से अब हम इस पर कट लगाएंगे, यानी कट करेंगे इसे, फिर कट लगाएंगे। तो इस तरह से हमें कट कर लेना है। उसके बाद पूरे ही गले पर कट लगेंगे। तो इस तरह से अब कट लगा देना है। तो पूरे पर देखिए हमने इस तरह से कट लगा दिया है। सिलाई बचाते हुए कट लगा देना है, सिलाई ना कटे, नहीं तो फिर ये पलटते समय खुल जाएगा। तो इस तरह से हमने पूरे पर कट लगाया। फिर उसके बाद जो ये बुकरम पट्टी है इसे अंदर की तरफ इस तरह से पलट लेना है और देखिए यहाँ पर कपड़े को अच्छे से निकाल लेना है। एक पिन या सुई ले लें और इस तरह से कपड़े को अच्छे से निकाल लें। पट्टी को अंदर की तरफ पलट लेना है, तब ऊपर से एक सिलाई लगानी है। दूसरी साइड भी इसी तरह से पलट लेना है। अच्छे से डिजाइनों को पलटेंगे, कपड़े को अच्छे से निकाल लेंगे, तब हमें ऊपर से एक सिलाई फिर इस पर लगा लेनी है। अब इस तरह से सिलाई लगा देंगे।
सिलाई लगाने से कपड़ा जो है अच्छे से बैठ जाता है, या तो चाहें तो आप प्रेस कर दें या सिलाई लगा लें। तो हमने सिलाई ही ले सिलाई ही लगा दिया है। अब डिज़ाइन बनाने के लिए हमें इस तरह से यहाँ पर लेना है ढाई इंच का चौकोर कपड़ा। ये देखिए दो कपड़े हमने ले लिए हैं ढाई इंच के चौकोर। बाकी डिज़ाइनें हमने कंप्लीट की हुई है, बस दो यहाँ पर बनाकर ये एक डिज़ाइन बनाकर बताएंगे। तो ये दो डिज़ाइन इस तरह से बनानी है ढाई इंच के चौकोर कपड़े पर, फिर इसको यहीं से जोड़ना है। अब इसको देखिए यहीं से जोड़ लेंगे। पहले पहले अच्छे से इसको जोड़ लेना है, फिर यहाँ पर मोती लगेगी। तब लेंगे एक मोती, पहले बड़ी मोती लेना है, बड़े साइज के यहाँ पर मोती ले लेंगे और इस तरह से इसको लगा देंगे। तो इसे लगाने के बाद अब इसके चारों तरफ से हमें छोटी मोतियाँ लगानी है। तो धागे में डाल लेंगे जितनी की आएंगी इस पर, इसके चारों तरफ से जितनी लगेंगी। तो पहले हमें धागे में छोटी मोतियाँ डाल लेनी है। तो इस तरह से हम छोटी छोटी मोतियाँ धागे में डाल लेंगे। यहाँ पर आठ या नौ लगेंगी, ज़्यादा नहीं लगेगी, उस हिसाब से डाल लेंगे। फिर यहाँ पर देखिए इस तरह इसको लगाएंगे। लगाने के बाद चारों तरफ से इस पर सिलाई भी लगानी रहेगी, नहीं तो फिर ये एक तरफ से निकल जाएगी। तो इस तरह से अब सिलाई लगाकर इसको चारों साइड से सिलाई भी लगा देंगे। फिर धागे को पक्का करते हुए कट कर देना है। तो इसी तरह से डिज़ाइनें हमें लेनी है। नीचे जो डिज़ाइन के लिए लिया था जितना, उतने पर ये डिज़ाइंस रहेगी। ऊपर की डिज़ाइन तो हमारी कंप्लीट है, सिर्फ इस पर लेस लगाना है। अब ये लेना है हमें पेपर ले लेना है। तो ये न्यूज़पेपर हमने ले लिया है, डबल फोल्ड करके लेना है और गले को अब इसी पर रखना है बराबर से मिलाकर। देखिए यहाँ पर यहाँ पर ऊपर बराबर से मिला लेंगे तो नीचे फिर बराबर ही आएगा। तो ऊपर हमने बराबर से रख लिया है। फिर इस तरह इसको निकाल लेना है। अब इसके बाद डेढ़ इंच ऊपर की तरफ से ले लेंगे और इस तरह देखिए निकाल लिया है। अब जो पेपर ज़्यादा है उसे कट कर देंगे। अब ये डिज़ाइन देखिए इस तरह से रखनी है। जहाँ से निशान किया है वहीं से सिलाई लगानी है और इस तरह एक बराबर से रखेंगे। पूरे पर एक बराबर से रखते जाना है, छोटी बड़ी नहीं करना है। जितना गैप देते हैं उतना ही पूरे के बीच में देना है। और फिर इस तरह से पाइपिंग वाली साइड से यानी गले वाली साइड से बराबर से सिलाई लगाएंगे। जहाँ से निशान किया है बिल्कुल वहीं से सिलाई लगानी है। अब दूसरे नीचे वाली तरफ से भी सिलाई इस पर लगा देंगे। तो ये हमने नीचे वाली तरफ से भी सिलाई लगा दी है। अब इसको कट कर लेना है। सिलाई के बाहर जितना भी कपड़ा था हम हमने कट कर दिया है। पेपर सहित कपड़े को कट कर देना है। या पाइपिंग पट्टी लेना है। पाइपिंग पट्टी हमने देखिए इस तरह से ले ली है। एक तरफ से मोड़ते हुए इस पर सिलाई लगा देंगे। तो ये हमारी पाइपिंग पट्टी तैयार हुई। अब इस तरह से पाइपिंग बना लेना है।
तो ये हमने देखिए पाइपिंग पट्टी लगा दी है। अब इस तरह पाइपिंग इस पर बना लेंगे। तो ये हमने पाइपिंग बना ली। अब इस पर जो आगे डिज़ाइन है उसको भी बना लेंगे, तब इसे गले पर सेट करेंगे। या तो आप इसे सेट करने के बाद भी इसे बना सकते हैं। तो पूरी ही कंप्लीट कर लेंगे, उसके बाद इसे गले पर लगाएंगे। अब देखिए ये डोरी की डिज़ाइन रहेगी, तो डोरी हमने बना ली थी और इसे कट कर लिया है दो दो इंच की। अब इस तरह ये पूरे पर डोरी से डिज़ाइन रखेंगे, तो पूरे पर एक बराबर से इसे लगा देना है। तो ज़्यादा बड़ी हम यहाँ पर नहीं निकालेंगे, बाहर की तरफ छोटी छोटी सी ही डिज़ाइन ये बनाई है। अब देखिए इसको इस तरह से यहाँ पर सेट करना रहेगा, बराबर से मिलाएंगे और एक तरफ पिन लगा देंगे, उस तरफ पिन लगा देंगे और इस वाली साइड से सिलाई लगाएंगे। तो ये देखिए इस तरह से हमने इसको गले पर लगा दिया है, बिल्कुल बराबर से इसकी सेटिंग हुई है। डिज़ाइन ये वाला हमारा कंप्लीट हुआ। इस पर मोतियाँ लगानी अभी बाकी है, पेपर निकालना है। अब ये इस जो साइड की डिज़ाइन है इस पर लेस लगा लेंगे, उसके बाद उस पर मोती लगाएंगे और पेपर को भी निकालेंगे। तो इस तरह से लेस लगा लेना है, जैसे जैसे डिज़ाइंस कट हुई है उसी तरह से लेस को भी लगाना है। तो ये हमने लेस को लगा लिया है, दूसरी तरफ भी इसी तरह से लेस को लगा देना है। दोनों तरफ से लेस हमारा जो है लग गया है। देखिए अब इन डिज़ाइनों पर हमें एक एक मोती लगानी रहेगी। तो पहले ये डोरी वाली जो डिज़ाइन है इसे पूरा कर लेंगे। तो इस तरह से एक एक मोती करके पूरे पर हमें लगा देना है। जिस साइज़ की इस पर मोती बैठेंगी उसी साइज़ की लगानी है। तो ये छोटी छोटी सी ही डिज़ाइनें रखी है। तो इस तरह से मोतियाँ देखिए हमने लगा दिया है। मोती लगाने के बाद अब जो पेपर है उसे निकाल देंगे। तो इस तरह देखिए न्यूज़पेपर को निकाल देना है। पेपर बहुत ही आसानी से ये निकल जाएगा। तो इस तरह पेपर को निकालेंगे और फिर डिज़ाइन हमारा ये कंप्लीट ही हुआ और इसका प्लेट्स बनाएंगे इसे निकालने के बाद। तो ये निकाल दिया है, अब इसका प्लेट्स बना देंगे। दोनों प्लेट्स बना देना है और गले पर हम डोरी लगाएंगे। अगर आप डोरी नहीं लगाना चाहते हैं तो उसे जोड़कर एक बटन वहाँ पर लगा सकते हैं या छोटी-छोटी सी दो लटकन भी लगा सकते हैं, जैसा आपको पसंद हो उस हिसाब से कर सकते हैं। तो इस तरह हमारा ये डिज़ाइन बोट नेक गले का बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन बनके तैयार हुआ। अगर आपको अच्छा लगा हो वीडियो तो इसे लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक न्यू डिज़ाइन के साथ। धन्यवाद।